Hello, good morning and welcome back friends. आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे 16 अक्टूबर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारी इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि राष्ट्रीय राजमार्ग नाइन टू फाइव ए किस राज्य में स्थित है जिस पर हाल ही देश की पहली आपातकालीन लैंडिंग स्ट्रिप का उद्घाटन किया गया है। तो ये स्थित है राजस्थान में। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नाइन टू फाइव ए जो राजमार्ग है ये राजस्थान में है, जहां पर देश की पहली आपातकालीन लैंडिंग स्ट्रिप शुरू की गई है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर आप बात करते हैं जो आज की करंट अफेयर है। पहला अपडेट आपके सामने है, भारतीय नौसेना ने रॉयल ऑस्ट्रेलियन नेवी आरएएन और Japan maritime self defence force JMSDF और यूनाइटेड स्टेट्स नेवी यूएसएन के साथ एक्सरसाइज मालाबार का आयोजन कहाँ किया गया है? तो आपका करेक्ट आंसर होगा ये आयोजित किया गया है बंगाल की खाड़ी में। देखिए, एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये इसका दूसरा चरण था। पहला चरण मैंने आपको पहले बताया था, पिछले टाइम पे पहला चरण संपन्न हुआ था। उसके बाद में हाल ही इस बहुपक्षीय समुद्री अभ्यास का ये दूसरा चरण पंद्रह से बारह से और पंद्रह अक्टूबर के मध्य बंगाल की खाड़ी में संपन्न किया गया है। यहाँ पर आपको बता दें कि भारतीय नौसेना जिसने इसमें भाग लिया है, इसकी भागीदारी में इसमें INS Ranvijay, INS Satpura, P eight I लंबी दूरी की जो समुद्री गश्ती विमान है और एक पनडुब्बी इस अभ्यास में भारत की तरफ से शामिल हुए थे। ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, इन्होंने इसमें भाग लिया है भारत की तरफ से। यहाँ पर इस अगर मालाबार नौसैनिक अभ्यास की मैं बात करता हूँ तो ये एक बहुपक्षीय वार गेम नौसैनिक अभ्यास है जिसे 1992 में शुरू किया गया था। उस टाइम पे केवल भारत और अमेरिका ही जो है इस अभ्यास में हिस्सा लेते थे, लेकिन आफ्टर then यहाँ पर देखिएगा जापान और ऑस्ट्रेलिया भी इसमें शामिल हो गए और उस समय ये द्विपक्षीय अभ्यास था और इस टाइम पे अब यहाँ पर ये चार देशों के बीच में आयोजित करवाया जाता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, चारों के नाम ध्यान रखने हैं। भारत इस मालाबार नौसैन्य अभ्यास को जो यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन नेवी है, जापान नेवी है और यहाँ पर जो यूनाइटेड स्टेट्स नेवी है, इनके साथ मिलकर इसका आयोजन करता है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा कि संस्थान ने scientific advisory group for the origin on novels pathogens, इसका शॉर्ट में नाम है एस ए जी ओ, ठीक है, इसका गठन किया है। तो यहाँ पर इसका गठन जो किया गया है वो किया गया है विश्व स्वास्थ्य संगठन W H O world health organisation के द्वारा इसका गठन किया गया है। इतना सा आपको ध्यान रख लेना है। बाकी नेक्स्ट अपडेट देख लीजिएगा।
भारत का पहला अटल सामुदायिक नवाचार केंद्र किस शहर में शुरू किया गया है? ये शुरू किया गया है आपका जयपुर, राजस्थान में। देखिए राजस्थान का जो जयपुर शहर है, जो कैपिटल है राजस्थान की, वहीं पर यह देश का पहला अटल सामुदायिक नवाचार केंद्र शुरू किया गया है। इसकी अगर बात करते हैं तो जो जयपुर में विवेकानंद ग्लोबल यूनिवर्सिटी है, इसी में भारत के पहले Atal community innovation centre ACIC का उद्घाटन किया गया है और यह भारत सरकार अटल इनोवेशन मिशन और नीति आयोग द्वारा स्थापित किया जाने वाला पहला देश का अटल इनोवेशन केंद्र होगा। ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, किस देश की एमी हंटर वनडे शतक लगाने वाली सबसे युवा बल्लेबाज बन गई है? तो ये है आयरलैंड की। आयरलैंड की एमी हंटर, जिनको आप यहाँ पे देख रहे हैं, सिर्फ 16 साल की उम्र में हाल ही में इन्होंने शतक लगाकर, वनडे शतक लगाकर एक नया इतिहास रच दिया है और ऐसा करने वाली ये सबसे युवा खिलाड़ी बन चुकी हैं। आयरलैंड से इनका संबंध है, इतना आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर एक दिवसीय शतक लगाने वाली आयरलैंड की सिर्फ चौथी, जबकि साल 2000 के बाद में ये पहली महिला खिलाड़ी बन चुकी है ऐसा करने वाली। देखिए ये तो महिला खिलाड़ी कैटेगरी में हमने देख लिया। अगर मेल कैटेगरी में हम बात करते हैं तो पुरुषों की कैटेगरी में सबसे कम उम्र के शतक लगाने का रिकॉर्ड जो है पाकिस्तान के जो शाहिद अफरीदी है इनके नाम है, ये भी आपको ध्यान रखना है। 1996 में श्रीलंका के खिलाफ इन्होंने 16 साल की उम्र में यहाँ पर 110 रन की पारी खेली थी। तो मेल फीमेल का दोनों का हमने डिस्कस कर लिया है, दोनों आप ध्यान रख लीजिएगा। नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर देखिएगा, हाल ही में किस बैंक ने पूरे भारत में माइक्रो एटीएम लॉन्च किए हैं? देखिए माइक्रो एटीएम जो है ये लॉन्च किए हैं महिंद्रा, जो कोटक महिंद्रा बैंक है इसके द्वारा इनको लॉन्च किया गया है। माइक्रो एटीएम यहाँ पर देखिएगा, नाम से आप आइडिया लगा सकते हैं, माइक्रो मतलब ये जो हमारे वर्तमान में जो एटीएम है उन्हीं का एक मिनी वर्जन है, ठीक है, जिसको यहाँ पर इसकी साइज को छोटा करके इनको यहाँ पर डेवलप किया गया है और कोटक महिंद्रा बैंक ने अभी इनको लॉन्च किया है। कोटक महिंद्रा बैंक की यहाँ पर बात हुई है, थोड़ा सा इनके बारे में जान लीजिएगा। देखिए कोटक महिंद्रा बैंक की जो स्थापना है वो हुई थी 2003 में, इसकी स्थापना हुई थी। उसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? मुंबई महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट यहाँ पे इसके जो एम डी सी ई ओ हैं वो भी आप ध्यान रखिएगा, उदय कोटक जो है महिंद्रा कोटक के वर्तमान में एम डी और सी ई ओ हैं। नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर देखिएगा, 15 अक्टूबर को विश्व भर में इनमें से कौन सा दिवस मनाया जाता है? देखिएगा 15 अक्टूबर को यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जा रहा है। नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर देखिएगा, वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन ने हाल ही में किसे अपना चेयरमैन चुना है? तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर सज्जन जिंदल। देखिए इंपॉर्टेंट अपडेट है, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा इसको। जो यहाँ पर जे एस डब्ल्यू स्टील के चेयरमैन और प्रबंध निदेशक जिसको सी एम डी हैं अभी सज्जन जिंदल, इन्हीं को यहाँ पर वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन का चेयरमैन के रूप में चुना गया है।
वह बेल्जियम स्थित इस वैश्विक उद्योग निकाय के चेयरमैन के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय हैं, ये भी आपको ध्यान रखना। देखिए यहाँ पर ये जो एक बेल्जियम में इसका हेडक्वार्टर है, ये एक वैश्विक उद्योग निकाय है जो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन की, ठीक है। तो इसका यहाँ पर जो अभी चेयरमैन चुना गया है ये भारत के जो यहाँ पर सज्जन जिंदल है इनको चुना गया है और इस पद पर चुने जाने वाले ये भारत के पहले व्यक्ति हैं, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट देखिए, यहाँ पर ई वाई के अक्षय ऊर्जा देश आकर्षण सूचकांक 2021 में भारत की रैंकिंग क्या है? तो यहाँ पर भारत को इसमें थर्ड रैंकिंग मिली है। देखिए जो ई वाई के द्वारा हाल ही में ये अक्षय ऊर्जा देश आकर्षण सूचकांक 2021 जारी किया गया है, इसमें यहाँ पर इंडिया को थर्ड पोजीशन पर रखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट देखिएगा, नेदु नेदुमुदी वेणु जिनका हाल ही में देहांत हो गया है, ये कौन थे? देखिए ये एक बॉलीवुड अभिनेता थे, भारतीय अभिनेता थे, ठीक है। तो हाल ही में इनका निधन हो गया है। इनका किस क्षेत्र से संबंधित थे? अभी मतलब कि जो फिल्म सिने जगत है हमारा, सिनेमा जगत, उससे संबंध था इनका, इतना आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट जब अपडेट है वो है, सरकार ने किस योजना या कार्यक्रम के लिए क्रिस्प एम टूल को लॉन्च किया है? तो यहाँ पर देखिएगा क्रिस्प एम टूल जो है ये लॉन्च किया गया है जो मानेरेगा है, जिसको आप कहते हैं महात्मा गांधी नरेगा योजना, ठीक है, मनरेगा इसका शॉर्ट फॉर्म है। तो हाल ही में देखिएगा सरकार ने यहाँ पर जो क्रिस्प एम टूल योजना है ये यहाँ पर इसके लिए लॉन्च किया गया है। अब यहाँ पर देखिएगा आपको थोड़ा सा इसके बारे में और डिटेल्स में जानना है। जो केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री हैं श्री गिरिराज सिंह, ठीक है, इन्होंने climate resilience information system and planning, इसका फुल फॉर्म है क्रिस्प एम का, ठीक है, ये टूल लॉन्च किया है। तो यहाँ पर इसका उपयोग कहाँ किया जाएगा? जो महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना है, इसके तहत यहाँ पर भौगोलिक सूचना प्रणाली आधारित वाटर सेट योजना में जलवायु सूचना के एकीकरण के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। इतना आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा जो आज की क्विज है, इसका आंसर लिखना है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में। देखिए क्वेश्चन है कि मरियप्पन थंगावेलु ने टोक्यो पैरा ओलंपिक्स 2021 की पुरुषों की ऊंची कूद टी सिक्सटी थ्री में कौन सा पदक जीता था? ये आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। जो भी करेक्ट आंसर है नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। सो गाइस ये थी आज की current affairs. होप आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।